Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. Well guys, word of the day का सिरीज है, एक word है, relapse. अच्छा word है relapse, relapse का इस्तेमाल हम कहां पर करते गाईज, यह एक वर्ब है. तो आप इसको relapse, relapsed, relapsing, relapses, ऐसे बोल सकते हो. होता कहा है, माली जे कि अगर कोई व्यक्ति है और वो पहले बहुत उसकी bad habits थी, बुरी आदिते थी, अब उसकी आदिते सुधर गई है, वो एक अच्छा बन गया, अच्छा बिहेव करता है. लेकिन कुछ तिनों बाद, फिर वो वापस अपने उन्ही बुरी आदितों में चला जाता है. तो अगर कोई, मतलब किसी past से, किसी bad अवस्था से, good अवस्था में आया, और फिर वो पुना उसी अवस्था में वापिस चला जाए, वहाँ पर हम relapse का इस्तपाल करते हैं. जैसे कि मैं कह सकता हूँ कि, you know, this person was behaving nicely yesterday, but again he relapsed into his old habits, तो again he relapsed into his old habits, यानि कि फिर ये अपनी पुरानी अवस्था में, पुरानी आदितों में चला गया है. मा लिजे, कि कोई वेक्ती है, अब वो वेक्ती बिमार था पहले, उसकी अवस्था ठीक नहीं थी, वो बिमार था, लेकिन अब वो क्या है, धीरे धीरे वो ठीक हो गया, अब ठीक हो गया, हम कहरें, wow, this person is good, his condition is okay, लेकिन अचानक से पता चला कि फिर उसकी condition खराब हो गया, यानि कि फिर वो उसी अवस्था में वापिस चला गया, हम कह सकते हैं कि, he was alright, but after some time, he relapsed into his old condition, so he relapsed into his old condition, यानि कि वो लोट गया, चला गया अपनी पुरानी अवस्था, समझ मेरा गया, माली जे कोई बंदा ड्रग लेता था, और वो ड्रग लेता था, उसकी पुरानी ब और फिर जानिक पता चला कि कुछ देर बाद वो फिर ड्रग लेना शुरू कर दिया, तो कह सकते हैं कि, he was okay for few days, but after that he relapsed into his drug habits, और taking drugs इस तरीके से, तो समझ मेरा रहा है, तो relapse का इस्तमाल advanced English में हम करते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसको इसको इस्तमाल किदे, बीमारी अपनी अवस्था में चला जाता है, तो relapse के, हम कहते हैं, you know, my friend is behaving well with me, अच्छा behave कर रहा है, but I think he can relapse anytime, I think he can relapse anytime, यनि कि मुझा लगता कभी भी वापिस जा सकता है, जो इसकी पहले जो behavior, इस behavior में कभी भी जा सकता है, तो I think इतना काफी होगा इसे relapse, इलते अगले वीड झाल